But I can tell you, I did speak to uh, Prime Minister Modi. He's not, he's not uh, in a good mood about what's going on with China.
भारत और चीन के बीच बढ़े सीमा विवाद को लेकर अमरीकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी ओर से मध्यस्थता की पेशकश की थी। इस पर स्पष्ट तौर पर तो नहीं, पर भारत की ओर से संकेत दिया गया है कि भारत इस मसले पर किसी भी तरह की मध्यस्थता को स्वीकार नहीं करेगा। भारत की ओर से कहा गया है कि वह इस मसले पर द्विपक्षीय चर्चा कर रहा है। भारतीय विदेश मंत्रालय ने इस मामले में अपना रुख साफ किया है। विदेश मंत्रालय ने कहा है कि चीन के साथ सीमा विवाद के शांतिपूर्ण समाधान के लिए बातचीत जारी है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अनुराग श्रीवास्तव ने कहा है कि भारत और चीन की सैन्य स्तर के साथ साथ राजनयिक स्तरों पर भी बातचीत हो रही है। दोनों देशों ने सीमा पर शांति बनाए रखने के लिए कई प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए हैं। इस मुद्दे पर कई समझौते हुए हैं। भारत चीन ने बातचीत के माध्यम से सीमा मुद्दों को हल करने के लिए सैन्य और राजनयिक स्तरों पर तंत्र स्थापित किए हैं। अनुराग श्रीवास्तव ने कहा कि राजनयिक मोर्चे पर दिल्ली और बीजिंग के बीच मामले के समाधान के लिए बातचीत चल रही है। समस्या के समाधान के लिए चीन के साथ द्विपक्षीय समझौते में दी गई प्रक्रियाओं का भारतीय सैनिक सख्ती से पालन कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हमारे सशस्त्र बलों ने नेताओं के बीच बनी सहमति और सीमा प्रबंधन में उनके द्वारा दिए गए दिशा निर्देश का गंभीरता के साथ पालन किया। ट्रंप की पेशकश पर चीन ने भी कहा है कि यह भारत और चीन के बीच का मामला है और वो इसे आपसी बातचीत से निपटा लेंगे। वहीं डोनाल्ड ट्रंप ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि भारत और चीन के बढ़ते तनाव के चलते भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अच्छे मूड में नहीं हैं। भारत की समाचार एजेंसियों के मुताबिक सूत्रों के हवाले से कहा गया है कि भारत चीन के मसले पर पीएम मोदी और डोनाल्ड ट्रंप की कोई बातचीत नहीं हुई है। हाल के दिनों में लद्दाख और उत्तरी सिक्किम के एलएसी के साथ लगे कई क्षेत्रों में भारतीय और चीनी सेनाओं के बीच तनाव की खबरें आई हैं। कुछ साल पहले डोकलाम विवाद के बाद एक बार फिर भारत और चीन के बीच तनातनी का माहौल बन गया है।